नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke कार्यक्रम में विशेष जानकारी वाला कार्यक्रम। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santoshsantoshi। तो भैया 7 अक्टूबर से 14 अक्टूबर श्राद्ध पक्ष के नौमी से अमावस, जिसमें एक तिथि दो बार आ रही है, दसवीं तिथि का पुनरावृत्ति है, गया जी में हम पहुंच रहे हैं। जब ये कार्यक्रम आप देख रहे होंगे तो हो सकता है मैं रास्ते में होऊंगा। आप इतने दिनों से हमें सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया। शायद अभी आपके भाग्य परिवर्तन का समय नहीं आया है। शायद अभी आपके पितर और तड़प कर आपको श्राप देंगे। पितर श्राप देते हैं जब तड़पते हैं। आपका, आपका भाग्य, आपकी किस्मत है। आपको श्रापित होना है, आपको अभी और धक्का खाना है, आपको अभी अपने बच्चों को और एक दो साल कोचिंग के तीन तीन चार चार लाख रुपए देने हैं। ये आपकी किस्मत है, आप दीजिए, सिलेक्शन नहीं होगा। ये चैलेंज के साथ बोल रहा हूं मैं भाई साहब, बिना पितरों के आशीर्वाद के जीवन में सफलता मिल ही नहीं सकती। मैं खुला एग्जाम्पल हूं इसका। 2006 में मेरे पिताजी जब गया जी गए थे, जबकि विधि विधान से पिंडदान नहीं किए थे, लेकिन पूरे भारत भ्रमण में हम भेजे थे, तो हर जगह जाके पिंडदान जहाँ जहाँ अपने शास्त्रों में गंगा सागर है, अ, चारों धाम है, ज्योतिर्लिंग है, गया जी है, हर जगह करवाया था मैंने। 6 के बाद मेरे जीवन में परिवर्तन आना शुरू हुआ था और असली परिवर्तन मेरे जीवन में आया है 2008 में, जब मैं लाइव इंडिया चैनल पर ज्योतिषीय कार्यक्रम में सम्मिलित हुआ हूं। मुझे वहां से बुलावा आया है। और जानते हैं ये कैसे हुआ है? गया जी के पिंडदान के बाद पिताजी ने भागवत सुनने में 2 वर्ष लगा दिया था। 6 में गया जी पिंडदान करके आए हैं और 2008 में भागवत सुने हैं और फिर जाकर के पिंडदान की क्रिया परिपूर्ण हुई थी और वंश आगे बढ़ा। वंश आगे बढ़ने के साथ साथ सुखी जीवन जिया। पिताजी का वंश अर्थात मैं, हम।
बाढ़े पूत पिता के धर्म में, खेती बाढ़े अपने कर में। भैया तो हम ये कार्यक्रम में कुछ विशेष बताने जा रहे हैं। अब आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया पिंडदान वाला, वो आपकी किस्मत है। एक मौका हम उन लोगों को दे रहे हैं जो पिंडदान तो कर आए हैं, गया जी जा चुके हैं, लेकिन भागवत नहीं सुने हैं। उनके लिए मौका है मुख्य यजमान बनने का हमारे भागवत के कार्यक्रम में। श्रीमद्भागवत 7 तारीख की संध्या वेला में आरंभ होगा। आचार्य गणेश उपाध्याय जी भागवत का पाठ करेंगे, जहां पर पोथी पाठ के लिए भी ब्राह्मण बैठेंगे। भागवत कथा तो चलेगा ही, आप उसमें सम्मिलित हो सकते हैं दक्षिणा देकर। मुख्य यजमान की दक्षिणा आप पता कर लीजिए, पोथी पाठ कराने की दक्षिणा हर रोज अलग-अलग रहेंगे मुख्य यजमान, आप उसमें भाग ले सकते हैं। अगर आपने कभी भी पिंडदान किया है, कहीं पर भी पिंडदान किया है, भागवत में अभी तक आप सम्मिलित नहीं हो पाए, भागवत नहीं, अब भागवत करवाना घर पर 4-5 लाख का काम है। अब बिटिया बहन बुलाई जाते, पंडित जी आवत हैं, गांव गाड़ा खियाई जात है, खर्चवा तो कुल जगह लागी न, अब तब जाए के फल पैबा। अब न नो मन तेल होई न राधा नची है, तब का कही जाए, तब हमरे माध्यम से कराएला। अब वहू जरूरत ना है, आवक जरूरत ना है। नीचे आपका नाम भी चलेगा, आपके नाम का संकल्प होगा, पोथी पाठ करवा लीजिए, आप भागवत में दक्षिणा दे करके मुख्य यजमान बन जाइए। हर दिन के लिए एक विशेष व्यवस्था हम करवाएंगे, तो आपको परेशान होने की आवश्यकता रत्ती भर भी नहीं है। मौका बड़ा है, इस मौके का लाभ लीजिए। 7 से 14 तारीख वाले भागवत में आप मौका पाएं मुख्य यजमान बनने का। बहुत बहुत धन्यवाद। बस यही आग्रह करना था, जिससे आप, मैंने अपना एग्जाम्पल दिया। देखिए, धन की जो गति है वो सबसे शुभ गति है दान की, ये सबसे शुभ गति दान है। तो दान के साथ साथ दक्षिणा और उसका लाभ भागवत श्रवण का, ये सब एक साथ करवा दूंगा। भैया आप जितना सुखी होंगे हमें उतना अधिक आनंद आएगा। देर मत करिएगा, आप भागवत वाले प्रकल्प में सम्मिलित अवश्य हो जाइए। बाकी तो अब श्राद्ध वाला तो आपने छोड़ ही दिया है, तो अब हम क्या ही बोले। देखिए शिवम जी से बात कर लीजिए, आचार्य शिवम मिश्रा का नंबर जो पूरा कार्यभार देखेंगे 9354619250 है, जिस पर आपको व्हाट्सअप करना होगा। तुरंत करिएगा लेकिन, क्योंकि 7 तारीख से आरंभ हो रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।